bank of India के बैंक अकाउंट से fund transfer करने के लिए bank of india के जो भी mobile banking है आपके पास होना चाहिए। अगर आपके पास नहीं है, इस वाली वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ, क्लिक करके पहले डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको रजिस्टर कर लेना है। अगर आपको रजिस्टर करने में कोई भी प्रॉब्लम होता है उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ, वीडियो के लिंक आपको इस वाले वीडियो के नीचे मिल जाएगा। तो उस वाले वीडियो को देख के पहले mobile banking को रजिस्टर करना है। उसके बाद रजिस्टर करने के टाइम पे जो भी आपने एम पिन क्रिएट किया है वही एम पिन आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। एम पिन फिलअप करने के बाद आपके जो भी mobile banking है यहाँ पर इसी तरीके से लॉगिन हो जाएगा। अब यहाँ पर fund transfer करने के लिए बैंक ट्रांसफर के ऑप्शन मिल जाएगा, नहीं तो आपको यहाँ पर पे दिखाई देगा। दोनों में आप कहीं भी क्लिक कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैंक ट्रांसफर, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। फर्स्ट टाइम पैसे ट्रांसफर करने के लिए आपको यहाँ पर न्यू बेनिफिशियरी दिखाई देगा, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अब जिसको भी पैसे भेजने चाहते हो उसी का निक नेम आपको यहाँ पर फिलअप करना है। अगर आप चाहते हो bank of india के बैंक अकाउंट में पैसे भेजना है तो इसी के ऊपर क्लिक रहने देना है। अगर आप चाहते हो एसबीआई बैंक में पैसे भेजना है, आईसीआईसीआई बैंक में पैसे भेजना है, मतलब दूसरे बैंक में आपको पैसे भेजना है तो अदर बैंक के ऊपर क्लिक कर देना है। जिसको भी आप पैसे भेजने चाहते हो उसी का बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर फिलअप करना है। सेम बैंक अकाउंट नंबर दोबारा आपको यहाँ पर फिलअप करना है। आपको यहाँ पर कोई भी एक लिमिट सेट कर लेना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर एक लाख फिलअप कर देता हूँ, तो यहाँ पर आप एक लाख फिलअप करके सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपया भी भेज सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आपको ध्यान रखना है एक लाख से ज्यादा यहाँ से आप fund transfer नहीं कर सकते हो। बैंक एंड ब्रांच दिखाई देगा, यहाँ पर आपको कुछ भी फिलअप नहीं करना है। आपको क्या करना है, जो भी आपके आईएफएससी कोड है वो आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। मतलब जिस भी बैंक अकाउंट में आप पैसे भेजने चाहते हो उसी बैंक के आईएफएससी कोड यहाँ पर फिलअप कर देना है। अब यहाँ पर आईएफएससी कोड दिखाई देगा, इसी के ऊपर क्लिक करना है तो यहाँ पर ब्रांच के नाम अपने आप आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर अकाउंट टाइप चूज करना है। अब यहाँ पर नाम अपने आप आ जाएगा, नाम आपको यहाँ पर फिलअप करने जरूरी नहीं है। अगर यहाँ पर नाम फिलअप नहीं हो रहा है तो आपको यहाँ पर नाम फिलअप कर देना है। सारे डिटेल्स फिलअप करने के बाद ऐड बेनिफिशियरी के ऊपर क्लिक करना है, दोबारा ऐड बेनिफिशियरी के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर पे इसी तरीके से ओटीपी आएगा तो आपको यहाँ पर ओटीपी फिलअप कर देना है। अब ओटीपी फिलअप करने के बाद वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर बेनिफिशियरी डिटेल्स ऐड हो चुका है। अगर आप चाहते हो और भी बेनिफिशियरी डिटेल्स ऐड करना है तो इसी के ऊपर क्लिक करके दूसरा भी यहाँ से आप बेनिफिशियरी डिटेल्स ऐड कर सकते हो। उसके बाद fund transfer करने के लिए फर्स्ट पेज पर आपको आ जाना है। फर्स्ट पेज पर आने के बाद आपको यहाँ पर बैंक ट्रांसफर के ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर ऑल बेनिफिशियरी के ऊपर क्लिक करना है। तो जितना भी आपने बेनिफिशियरी डिटेल्स ऐड किया है वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आपको यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है तो आधा घंटा आपको इंतजार करना है। उसके बाद यहाँ पर जो भी बेनिफिशियरी डिटेल्स ऐड किया वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक बार बैंक अकाउंट नंबर चेक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर पे बेनिफिशियरी के ऊपर क्लिक करना है। कितना अमाउंट आप भेजने चाहते हो वही अमाउंट आपको यहाँ पर फिलअप करना है। अब यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप दो लाख से ऊपर fund transfer करने चाहते हो आरटीजीएस के ऊपर क्लिक करके fund transfer कर सकते हो, तुरंत आपके fund transfer हो जाएगा। अगर आप दो लाख से कम ट्रांसफर करने चाहते हो एनईएफटी के ऊपर क्लिक कर सकते हो, आईएमपीएस के ऊपर क्लिक कर सकते हो। आईएमपीएस के ऊपर क्लिक करने के बाद तुरंत आपके यहाँ पर fund transfer हो जाएगा। उसके बाद आपको रिमार्क के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर अपने हिसाब से चूज करना है। अब यहाँ पर पे नाउ के ऊपर क्लिक करना है और आपको कन्फर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर पे इसी तरीके से ओटीपी आएगा तो आपको यहाँ पर ओटीपी फिलअप करना है। अब ओटीपी फिलअप करने के बाद वेरीफाई के ऊपर क्लिक करना है। इतने काम करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर fund transfer कंप्लीट हो चुका है। तो अगर आप भी bank of india के बैंक अकाउंट से fund transfer करने चाहते हो इसी तरीके से आपको यहाँ पर fund transfer कर लेना है।